बच्चो बहुत स्वागा थे आप लोगों का केमिस्ट्री क्लास में मैं हूँ आपका केमिस्ट्री टीचर सुनी लिया दो अब बच्चो मैं आज एक नए टॉपिक के साथ आपके साथ हूँ ये बहुत छोटे प्रेश्ण हैं लेकिन बहुत ही महतुपूर हैं और काफी बार एक्जाम में आते हैं और बच्चो मैंने कुछ टॉपिक्स लिये हुए हैं आपके सामने मैं टॉपिक एक बार रिकॉल कर देता हूँ जैसे कि मैं आपको आज बताने वाला हूँ समस्थानिक, सम भारिक, सम नियोट्रोनिक और सम एलेक्ट्रोनिक बच्चों एक एक करके सारे टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे, मैं सबसे पहले आपके साथ टॉपिक लेता हूँ समस्थानिक बच्चों हम समझने की कोशिश करेंगे समस्थानिक क्या होते हैं एक ही तत्व के दो या दो से अधिक ऐसे परमाणू जिनके परमाणू क्रमांक एक समान किंतू परमाणू भार भिन भिन हो भिन भिन हो क्या कहलाएंगे बच्चों वो समस्थानिक कहलाएंगे ठीक उधारन के तौर पर देखिए कुछ समस्थानिकों के सबसे पहला उधारन बच्चों हाल्रोजन के तीन समस्थानिक हैं हाल्रोजन के तीन समस्थानिक हैं बच्चों इसमें सबसे पहला है एच वन वन एच वन टू और एच वन थ्री मैंने आपको बताया है बच्चों एक ही तत्व के भिन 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 परमाणू है एक ही तत्व के तो हाल्रोजन एक ही तत्व उसके भिन भिन परमाणू है हाल्रो हाइडोजन का पहला समस्थानिक इसका नाम है प्रोटियम, दूसरे का नाम है ड्यूटियरियम और तीसरे का नाम है ट्राइटियम बच्चों इसे तरह से तीसरा समस्थानिक है प्राइटियम यह एक रेडियो समस्थानिक भी है यह रेडियो धर्मी है यह यह स्वता ही अपन सबसे पहला Oxygen 8 16 बच्चो Oxygen 8 17 और इसके अलब ऑक्सीजन 8 18 बच्चो इसके अलब नेक्स्ट एक्जाम्पल में ले लेता हूँ पार्वन के समस्थानिक तो बच्चों जैसे ही कार्वन के समस्थानिक की बात करेंगे आप याद रखिए कार्बन के भी बच्चो तीन समिस्थानिक ग्यात हैं जैसे ऑक्सीजन के तीन थे हाना हाड्रोजन के तीन है उसी तरह से कार्बन के भी तीन समिस्थानिक है इसमें सबसे पहला है C6 12, C6 13 और C6 14 बच् algumas कार्वन का चौता समस्थानिक हैं यह भी रेडियो हर्मी है ठीक है यह यह लग तरह का रेडियो धर्मी समस्थानिक है। बच्चों इसके एक महतुपूर्ण एक्जामपल और भी आपके साथ डिसकस कर लेता हूं। चौथा एक्जामपल है वो हमारा और वो है क्लोरीन के समस्थानिक। समस्थानिक के समस्थानिक इसे एक होता है C.L.17 35 और बच्चों नेक्स थो था C.L.17 37 तो बच्चों इस तरह से मैंने आपको संख्षिप्त में समस्थानिक की जानकारी दी बच्चों नेक्स था सम्भारिक हम देखेंगे जल्दी से सम्भारिक क्या होते हैं। संभारिक बच्चो डेफिनिशन आपके सामने सबसे पहले आजाएगी तो बहुत अच्छी तरह से ध्यान दीजिए भिन भिन तत्वों के पर्मारू जिनके पर्मारू क्रमांग भिन भिन हो किंतु पर्मारू भार में क्या हो बच्चो समानता हो तो बच्चो बहुत अच्छी तरह से समझे भिन भिन तत्व के पर्मारू जिनके पर्मारू क्रमांग में भिननता होगी लेकिन उनके पर्मारू भार में क्या होगी समानता होगी आप उनको क्या बोलेंगे संभारिक बच्चों संभारिक के लिए कुछ examples आपके सामने रख रहा हूँ उधारन देखिए संभारिक के लिए जैसे मैं एक ले लेता हूँ potassium 19, 40 इसके अलब पर पिटा calcium 20, 40 ठीक है तो बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनके परमाणू क्रमांकों में परियाप तो भिन्नता है लेकिन जबकि परमाणू भारों में आप देख सकते हैं क्या है? समानता है तो यह एक दूसरे के सापिक संभारिक क्या लाएंगे बच्चो इसके बाद जो अगला टॉपिक आमारे सामने था वो है समन्यूट्रोनिक समन्यूट्रोनिक तो बच्चो जानने की कोशिश करेंगे की समन्यूट्रोनिक क्या होते हैं तो बच्चो बहुत अच्छी तरह से समझें तत्वों के ऐसे परमारू तत्वों की ऐसे पर मालू योगिक जिन में एलेक्ट्रोनों की सुरी बच्चों थोड़ा सा ध्यान दीजेगा जिन में न्यूट्रोनों की जिन में न्यूट्रोनों की संख्या कैसी होगी बच्चों एक समान जिन में न्यूट्रोनों की संख्या एक समान हो या होगी ठीक है या होती है आप कह दें तो उनको आप क्या बोलेंगे सम न्यूट्रोनिक बच्चों इसके अलावा जो नेक्स्ट स्टेट्मेंट था सम एलेक्ट्रोनिक तो जल्दी से सम एलेक्ट्रोनिक बता देता हूं सम एलेक्ट्रोनिक बच्चो ध्यान दीजे दो इसको स्टाड करिये परमारू से तो बच्चो हमें यहां पर कह सकते हैं ऐसे तत्वों के परमाडू, अलू, योगिक, आयन, जिनमें एलक्ट्रोनों की संख्या, बच्चों, वंको क्या कहते हैं? सम इलक्ट्रॉनिक कहते हैं, अगर मैं उधारन के तोर पर सबसे पहले नियोन की बात करूँ, तो बच्चो नियोन का परमारू करमांग 10 है, इसमें 10 एलेक्टॏन है, ठीक है, इसी तरह से एक बात करूँ, तो इसका परमारू करमांग 11 है, बच्चो इसे एक एलेक्टोन कम कर दिया जाए, तो ये Na-Plus में बदल जाएगा, जैसे यह Na plus में बदलेगा इसके पास भी ऐलक्टॉनों की संख्या 10 हो जाएगी बच्चो इसी तरह से Magnesium 12 बगर ले लिया जाए इससे 2 ऐलक्टॉन कम कर दिये जाए तो Magnesium Mg double plus में बदल जाएगा और बच्चो इसके पास भी 10 ऐलक्टॉन हो जाएगे इसी तरह से Aluminium परमाडू क्रमांग 13 इससे 3 ऐलक्टॉन कम कर दिये जाए बच्चो तो यह Al plus 3 में बदल जाएगा और इसके पास भी 10 ऐलक्टॉन हो जाएगे बच्चो ऐसा ही कुछ एक example और ले लेता हूँ जैसे Florine इसका परमाडू क्रमांग 9 है अगर इसको एक electron दे दिया जाए इस पर जोड दिया जाए तो यह F negative में बदल जाएगा बच्चो इसके पास दस electron हो जाएगे इसी तरह से कुछ और examples मैं आपके सामने रख देता हूँ बच्चो जैसे कि Oxygen minus 2, Nitrogen minus 3 तो बच्चो यह सभी जितने एक्जांपल मैंने आपके साथ रखे आप देख सकते हैं इन सभी पर electronों की अधिक्तम संक्या कितनी है 10 है और बच्चो इसलिए यह सभी some electronic species यह some electronic कहलाएंगे तो बच्चो इसी तरह की कुछ और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक अपना खयाल रखिए बाई बाई